तो जी हाँ, welcome engineers, welcome करते हूं आपको Mr. Civil Engineer YouTube चैनल के अंदर और यहाँ आज आप लोग के लिए मैं टॉपिक लेकर आए हूं, soundings का अगर आप सेवल इंजिनेरिंग की student है, साथ में अगर आप सर्वे पढ़ रहे हैं तो सर्वे के अंदर एक बहुत important topic जिसको soundings कहते हैं कोई बात नहीं है, sounding basically है कि या, it is the measurement of the depths of the water आप किसी भी water body की depth find करने को soundings कहते हैं, बहुत असान बात है अब water body हो सकती है, आपकी canal हो सकती है, sea हो सकता है, river हो सकता है water की narrow streams हो सकती है, या आपकी नालिया बगएर भी हो सकती है कोई भी water body हो, उसकी depth find करने को sounding कहते हैं और इसके कुछ equipments है, मैं आपको बता देता हूँ और equipments को हम उठाते हैं, जाते हैं site की उपर और depth find कर लेते हैं water की, मकसद किया हुआ sounding का, बहुत असान है sounding की find करने का मकसद ही, मकसद में पहला जो मकसद आता है वो water body की जो bottom है, उसकी configuration find करने के लिए second जो बात है, वो हमारे पास है, navigation, charts बनाने के लिए और third जो है, the quantity of material dredged जो material हमने excavate करना होगा, पानी के अंदर से अपनी foundation बनाने के लिए, वो material की quantity हम बाइर निकाल लेते हैं तो sounding करने का मकसद क्या हुआ, bottom की configuration find करने के लिए second navigation charts बनाने के लिए, और number three के bottom के अंदर से, जो quantity of material हम बाइर निकालेंगे तो यह थी sounding और यह थी सके तीन basic मकसद अब बात कर लेते हैं, कि यह sounding करते किस तरह है, methods क्या है असान से methods है, कुछ सोड़े बोत हमारे पास equipments है उन equipments की मदद से, हम site के उपर जाते हैं और sounding करते हैं बड़ी असानी से, जो equipments यूज होते हैं sounding के लिए बहुत असान है, जो पहला equipment है वो sounding boat है, आपको एक boat चाहिए होती है अब boat यूज होती है, कहां कहां पर sounding boat कहां कहां पर यूज होती है sea के अंदर और rivers के अंदर असान सी बात है, धरिया में तो आप कूद नहीं सकते समन्दर के अंदर भी कूद नहीं सकते boat के ओपर जाएंगे ना, तो boat एक sounding boat ये एक equipment है, boat के उपर जाकर हम पानी के depth find करते हैं, दूसरा कॉनसे equipment चाहिए होगा, sounding rods चाहिए होते हैं, बड़े असान सी बात है, rods होते हैं, जिस तरह आपके survey के दिने staff rods होते हैं, इसी तरीके का एक sounding rod होता है, पानी के अंदर इसको dip करते हैं, और निकाल के इसके ओपर graduation होई होती है, पता गला गाले हैं कि पानी के कितनी गहराई है, अब sounding rod जो है, ये shallow depth के लिए यूज होता है, जहाँ पानी कम हो, समंदर के अंदर आप sounding rod नहीं डाल सकते हैं, अगर आपने डाला वो तो अंदर गया, इसके बाद जो एक equipment है, वो lead lines है, अब lead line भी जो है, वो sounding rod की तरह है, लेकन ये stretch cord होती है, steel की wire होती है, जिसके last में weight लगा होता है, अब इसके ओपर भी graduation होई होती है, या आप इसको पानी के अंदर डालते हैं, अब ये shallow depth के लिए नहीं है, यहाँ पानी की गराई थोड़ी सी ज़्यादा हो, आप पानी के अंदर डालें, उसको बाहर निकालें, जहां तक पा इसको measure कर लें, simple तरीका, students बहुत confused होते हैं कि sounding बड़ी कोई मुश्किल चीज़ है, it's easy, और अगर easy ना हो तो इन वीडियो के through में civil engineering को आप लोगे के लिए बहुत असान बना दूँगा, आपको रट्टे हमारने की जुरूद नहीं है, समझ लो, exam में पास हो जो, असान सी बात है, इसके नमबर का equipment है sounding chain, अब ये वही chain है जो हमारे पास survey की normal chain होती है, इसके भी वो links होते है, brass का material होता है, पानी के अदर इसको डालते है, जहां तक ये भी wet हो जाए, गीली हो जाए, आप इसको नाप लें, इसके इलावा इसके उपर graduations भी होती है, so it's easy, इसके न पास जो फैदो मीटर है, ये impulses पे गाम करता है, electronic impulses पानी के अंदर जाती है, जहां से वो bottom से touch होकर वापस आती है, तो इस time lapse को calculate किया जाता है, और से distance find किया जाता है, इसमें भी बड़ी मुश्किल बात नहीं है, machine के तुरू हम depth को find कर लेते हैं, इस process में method बहुत तेज ह फास्ट है, जल्दी होता है, बोट चलती रहती है, अपने points के उपर आती है, बटन दबाते है, sounding आती है, digital instrument होता है, वो हमें उसकी depth बता देती है, हाथ से calculate करने की भी जरूरत नहीं है, machine आपको बता देगी, तो बात कुछ signals यूज होते हैं, जो कि हम अपनी shore line के करीब कु configuration हा जाती है, bottom की, तो हमें पता चल जाता है कि कितना material हमने बाइर निकालना है, कितने different points के उपर depth कितनी है, तो जब hydrographic survey का मकसद ही क्या है, कि हम अपने harbors बनाते हैं, और ports बनाते हैं simply, तो उसके लिए foundation बनानी है, हमने पानी के अंदर, तो पानी की depth पता चल जाती है, कितना material निकालना है, वो पता चल जाता है, और different points के उपर configuration पता चल जाती है, bottom की, अब पानी के अंदर vegetation भी होती है, पानी के अंदर different किसम की fishes भी होती है, पानी के अंदर छोट छोटे plateaus भी होते हैं, उन सब की locations पता चल जाती है, उस इलाके को साफ करके, अपने लिए flat bottom बना के हम अपनी foundation create कर लेते हैं, so it's a simple, sounding असान सी बात है, depth find करने को कहते हैं, किसी भी water body को different तरीके है, ocean sounding के मिन आपको तरीके बता दिये, ये सिर्फ introduction ता sounding का, अगर आप detail में इसकी complete video देखना चाहते हैं, तो नीचे comments मुझे बताईए, और वो कौन से topics हैं, जो आपको सम इसके अलावा अगर आपने इस video को अपने civil engineers के साथ share नहीं किया, तो फाइदा क्या हुआ फिर, उठा के video को share कर दो, अपने facebook के ओपर, civil engineer friends के साथ share करो, ताकि वो भी इस तरह की videos देखे, कुछ सीख सके, और exam में अच्छे number ले सके, इसके अलावा practical knowledge भी, मैं आप लोग के लेकर आने वाला हूँ इस channel के ओपर, subscribe करके channel को, वीडियो को like जरूर कर दे, and मेरे civil engineers, thanks for watching.